Hi everyone, welcome to Sumer Academy. दोस्तों, ctet और टेट के लिए जितने भी स्टेट स्टेट के एग्जाम है उसमें खासतौर से ctet में जो पेडागॉजी सेक्शंस पंद्रह क्वेश्चंस पूछे जाते हैं हर टॉपिक हर सब्जेक्ट से। पेडागॉजी का एक टॉपिक है भाषा कौशल, लैंग्वेज स्किल, ठीक है, उसके रिलेटेड हम कुछ पॉइंट्स देखते हैं। आइए शुरू करते हैं। देखिए, भाषा कौशल क्या है, लैंग्वेज स्किल जिसको बोलते हैं। भाषा कौशल वह है जिसमें सुनने, बोलने, पढ़ने तथा लिखने का कौशल सम्मिलित होता है, ठीक है। और साथियों, हम जानते हैं कि हर अपनी our opinion and experience को हम शेयर करने के लिए जिस भी माध्यम का हेल्प लेते हैं वो क्या होती है, एक वो भाषा होती है, ठीक है। अभी वर्बल नॉन वर्बल दो तरह की होती है, तो हम लोग यहाँ भाषा के जितने सोपान हैं जो रिलेटेड पॉइंट्स उसको देखते हैं, ठीक है। तो क्या है, अब आगे देखते हैं क्या है भाषा कौशल के सोपान। भाषा कौशल के कितने सोपान हैं? मोस्टली चार हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना तथा लिखना, ठीक है, जिसको कि इंग्लिश में क्या बोलते हैं, listening, speaking, reading and writing, ठीक है। अब इसको हम बेसिकली दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, भाषा को दो पार्ट में डिवाइड कर सकता है। कौन सा, एक तो पहले जो ग्रहणात्मक कौशल होता है, जो ग्रहण किया जाता है जिसमें, और एक क्या होता है अभिव्यक्तात्मक, अभिव्यक्ति जिससे हम अपने देते हैं, अभिव्यक्ति, ठीक है। अब जिससे अभिव्यक्त करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं और अपनी ओपिनियन को, अपने थॉट्स को। तो ग्रहण वाले कौशल में कौन सा है, सुनना और क्या है, पढ़ना। ये दो हमारे ग्रहण वाले हैं, ये कंफ्यूज नहीं हो कि दोनों बोलना ना कर देंगे, हाँ आप ऐसा नहीं करना है, ठीक है। तो पहले क्या क्या है, सुनना और पढ़ना, यानी कि लिसनिंग एंड रीडिंग, ये क्या है, ग्रहणात्मक कौशल है। और बोलना और लिखना, ठीक है, ये क्या है, एक्सप्रेसिव स्किल्स है, यानी कि अभिव्यक्तात्मक स्किल्स है, ठीक है। चलिए आगे क्या है, आप भाषा के बारे में कुछ देख लेते हैं, इसके अभिलक्षण क्या क्या है भाषा के। भाषा का अभिलक्षण, भाषा एक पैतृक संपत्ति नहीं है, ठीक है। भाषा कोई पैतृक संपत्ति नहीं है कि वो पीढ़ी टू पीढ़ी चलती चली आएगी। ये बेस्ड करता है, डिपेंड करता है क्या, उस बच्चे की कल्चर और एनवायरनमेंट पे, किस एनवायरनमेंट में वो सब रह रहा है। भाषा एक नियमबद्ध व्यवस्था है, यह नियम नियम टू नियम चलता है, है ना, रूल टू रूल चलता है। भाषा अर्जित संपत्ति है, इसको अर्जित किया जाता है, एक्वायर किया जाता है। अर्जित मतलब समझते हैं क्या होता है, हम बाहरी देश दुनिया से कोई चीज़ों को एक्सेप्ट मीन्स ग्रहण करते हैं, लेते हैं, उसको सीखते हैं, वो अर्जन होता है, ठीक है, अर्जन। और एक होता है पैतृक, जो जन्मजात हमको मिलती है, ठीक है। तो ये पैतृक नहीं, अर्जित की जाती है भाषा। भाषा क्या है, सामाजिक वस्तु है, है ना, ये समाज से सीखी जाती है। भाषा का अर्जन अनुकरण के माध्यम से होता है। जो कोई भाषा जो बच्चा सीखता है वो किसके माध्यम से सीखता है, अनुकरण के माध्यम से। आप देखते हो कि जिस भी फैमिली में पेरेंट्स या जो बड़े एल्डर्स जो होते हैं वो जिस तरह के लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं, वो जैसा बोलते हैं बच्चे उनका कॉपी करते हैं। इसीलिए किसी भी फैमिली में एल्डर्स को, बड़ों को क्या बोलता बोला जाता है, मास्टर कॉपी, है ना, मास्टरपीस बोला जाता है, ताकि बच्चे उसकी कॉपी होंगे। जैसे हम जेरॉक्स कराने जाते हैं किसी भी मूल प्रति को लेकर के मास्टर कॉपी को, तो मास्टर कॉपी हमारी जैसी होती है वैसी उसका जेरॉक्स निकल के आता है फोटो स्टेट। इसलिए एल्डर्स को क्या बोला जाता है कि मास्टर कॉपी है, आप अपने बच्चों को जैसा चाहते हैं वैसा अपनी लैंग्वेज का इस्तेमाल करें, ठीक है।
तो क्या ये अनुकरण के माध्यम से से होता है भाषा का अर्जन। भाषा निरंतर परिवर्तनशील है, इसमें हमेशा चेंजेबिलिटी होती रहती है भाषा में, कभी एक सा नहीं रहता। प्रत्येक भाषा की भौगोलिक सीमा होती है, कोई ना कोई भाषा एक लिमिट जियोग्राफिकल रेंज में जाकर के वो उसकी में चेंजेबिलिटी हो जाती है, तो फिर वो खत्म हो जाती है, तो फिर दूसरी शुरू हो जाती है। खत्म इन द सेंस कि वहीं वो रुक जाती है, उसके बाद फिर दूसरी भाषा, है ना। हमें अपने इंडिया में देख लें कितनी तरह के लोग बोलते हैं इसको कॉमन भाषा में कि को, कोस कोस पे पानी बदले और तीन कोस पे बानी कैसे करके, है ना, कि हर दो तीन चार किलोमीटर पे भाषाएं बदल जाती हैं, ठीक है। कुछ दूर जाने पर पानी का स्वाद बदल जाता है। तो ये क्या है, इसका एक ज्योग्राफिकल इंडिकेशन है। ज्योग्राफिक बेस पे क्या होता है, ये चेंज हो जाता है। कोई मैथिली, संथाली, कोंकणी, गुजराती, मराठी, बिहारी, कितनी भाषाएं हैं। और क्या है, भाषा का प्रवाह जटिलता से सरलता की ओर होता है। ये पॉइंट देखिए कि भाषा का प्रवाह, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है बिल्कुल, कि भाषा का प्रवाह किधर से किधर होता है, सरलता से जटिलता की ओर, जटिलता से सरलता की ओर। तो क्या होता है, जटिलता से सरलता की, यानी कम्प्लेक्स टू ईजी, है ना। पहले कठिन भाषा बच्चा सीखता है, फिर वो ईजी की तरफ बढ़ता चला जाता है। कठिन सीखते का सेंस क्या है कि पहले उसको कठिन लगता है, कठिन सीखता नहीं, उसको पहले भाषा कोई, किसी को भी कोई भी भाषा पहले बहुत कठिन लगती है, फिर वो जैसे जैसे सीखता चला जाता है वो ईजी की तरफ होता चला जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, complex to easy, hard to easy. भाषा संप्रेषण का सर्वोत्तम माध्यम है। भाषा क्या है, संप्रेषण का। भाषा संप्रेषण मतलब एक्सप्रेस करने का, अपने आप को वे ऑफ द एक्सप्रेशन, अपने आप को कैसे अभिव्यक्त करेंगे, इसका क्या है, एक माध्यम है भाषा, सबसे सर्वोत्तम माध्यम। भाषा से ही तो अपनी ओपिनियन, आप अपने थॉट्स को बता पाएंगे किसी को, किसी के सामने व्यक्त कर पाएंगे। भाषा क्या है, सर्वव्यापक है, है ना, ये सभी को कवर कर सकता है। भाषा ध्वनियों, शब्दों, वाक्यों का समूह है, ठीक है, ये समूह से बना हुआ है। और क्या है, भाषा सामाजिक सांस्कृतिक रूप से बनती है। कभी भी कोई भी भाषा कैसे बनती है, वो किसी न किसी सामाजिक या सांस्कृतिक रूप से बनती है, ठीक है। आगे क्या है, संयुक्त परिवार में बच्चों का भाषिक विकास बेहतर होता है। जहाँ पे एक ज्वाइंट फैमिली होती है, संयुक्त परिवार मतलब कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोग होंगे, यानी ज़्यादा से ज़्यादा और ज़्यादा से ज़्यादा भाषाओं का प्रयोग करने, ज़्यादा से ज़्यादा इन सेंस कहीं सौ दो सौ का जगह हो जाए तो मतलब बच्चे बहुत ज़्यादा उनका भाषा बेहतर हो जाए, ऐसा नहीं। मतलब जिस परिवार में ऐसे कुछ लोग, ज़्यादा लोग हैं जो भाषाओं का निरंतर प्रयोग करते रहेंगे, आपस में बोलचाल की भाषा इस्तेमाल करते रहेंगे, तो बच्चे का बच्चा क्या करेगा, उसको अर्जित करेगा, वो बार बार सुनेगा। किसी फैमिली, न्यूक्लियर फैमिली में अगर दो ही लोग हैं, वो जरूरत भर बस केवल बातें करते हैं, जितनी उनको जरूरत होती है बस उतना ही बात करते हैं, बोलते हैं, तो क्या होगा, बच्चे को ज़्यादा कन्वर्सेशनल इन्वायरमेंट नहीं मिल पाएगा, इसलिए वहाँ पे बच्चे का भाषा का अर्जन कम हो पाएगा, विकास कम हो पाएगा। दूसरी चीज़ कि जितने ज़्यादा लोग होंगे उतनी ज़्यादा भाषाओं के शब्दों का इस्तेमाल करेंगे, तो बच्चा वहाँ से भी क्या करेगा, वहाँ से भी उसको ढेर सारे वर्ड्स, ढेर सारे शब्द मिलेंगे उस भाषा से जुड़े हुए, ठीक है। तो क्या होता है, संयुक्त परिवार में बच्चे का भाषा का विकास क्या होता है, बेहतर होता है। भाषा को सीखने के लिए समृद्ध भाषिक वातावरण होना चाहिए। मतलब कि कोई भी भाषा अगर सिखानी हो तो वो समृद्ध मतलब कि वो पूरा भरा परा, भरा पूरा जिसे बोलते हैं, समृद्ध मतलब इन द सेंस कि वो भाषा अच्छे से उसके शब्द को, उसकी मरमता को, उसके सही व्याख्या को उस परिवार में, उस इन्वायरमेंट में बोलने वाले लोग हों। अब जैसे इंग्लिश भाषा इंडिया में सबसे ज़्यादा मतलब कठिन मानी जाती है इन द सेंस, क्यों?
क्योंकि इंग्लिश का एनवायरनमेंट या इंग्लिश का जो परिवेश है वो मोस्टली परिवारों में नहीं मिल पाता है, है ना, उसके शब्दों का ज़्यादा इस्तेमाल परिवार में नहीं होता है, इसलिए इस भाषा का अर्जन कम हो पाता है बच्चे में। लेकिन वही बच्चा अगर इंडिया से बाहर बियॉन्ड द कंट्री या मीन्स यूएस अमेरिका या फिर किसी इंग्लैंड कंट्री या यूरोपियन कंट्री कंट्री में चला जाता है तो अब उसको वही इन्वायरमेंट मिलता है। फैमिली में भी वही इन्वायरमेंट, शॉप पे गया तो, बाहर गया तो, होटल में, रेस्टोरेंट में, कहीं भी गया, उसको हमेशा वही इंग्लिश लैंग्वेज या फॉरेन लैंग्वेज ही मिल रही है। तो क्या होगा, अब वो भाषा की समृद्धि है वहाँ पे, मतलब जिधर जा रहा है उधर वही मिल रहा है, जिधर जा रहा है वही मिल रहा है, समृद्धि इसको बोलते हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि भाषा की समृद्ध समृद्ध भाषिक वातावरण में से क्या होता है कि भाषा का विकास बच्चे का अच्छा होता है, ठीक है। आगे क्या है, भाषा अध्ययन मुख्य तत्व उच्चारण की स्पष्टता है। भाषा अध्ययन जो है वो क्या है, मुख्य तत्व उच्चारण की स्पष्टता है। भाषा सीखने के लिए भाषा का उच्चारण स्पष्ट होना चाहिए। भाषा जीवन की विभिन्न परिस्थितियों को साधती है। भाषा से क्या होता है कि जीवन के जितने भी उतार चढ़ाव हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, हम करें आदमी चारों कौशलों में से कोई भी कौशल लिखने का ही अगर काम कर रहा है, बोलने का ही कौशल का अगर इस्तेमाल कर रहा है बच्चा, तो क्या होगा, वो क्या करेगा, वो उस अपने जीवन की जो भी स्थितियां परिस्थितियां उसको उससे साधेगा, उसी से वो व्यक्त करेगा ना। तो भाषा जो होती है वो जीवन की परिस्थितियों को क्या करती है, साधती है। प्रत्येक कक्षा भाषा की कक्षा होती है। कोई भी कक्षा हो, किसी भी मैथ पढ़ रहे हैं तो लैंग्वेज पढ़ रहे हैं, कोई भी कक्षा पढ़ रहे हैं तो उसमें कोई ना कोई भाषा तो इस्तेमाल की जाएगी ना। ऐसा तो है नहीं कि आप मैथ पढ़ा रहे हैं तो आप कौन सी भाषा, ज़्यादा से ज़्यादा हिंदी इंडिया में यूज़ करेंगे या तो फिर इंग्लिश यूज़ करेंगे, है ना। तो कोई ना कोई भाषा तो इस्तेमाल होगी ही होगी, इसलिए हर कक्षा को भाषा की कक्षा बोला जाता है। यानी इसको भाषा के रूप में, इसका हम क्या रिसोर्स के रूप में, संसाधन के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, अब देखिए भाषा को मुख्यतः कितनी भागों में बांट सकते हैं, अनौपचारिक भाषा और औपचारिक भाषा। अनौपचारिक भाषा क्या होती है, जो माता पिता, घर परिवार, परिवेश, है ना, आसपास के जगहों पे, पास पड़ोस, समाज, जनसंचार के माध्यम का जो प्रयोग किया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, अनौपचारिक। मतलब जिसमें कोई औपचारिकता नहीं निभाई जाती है, कि इसमें कोई नियम कानून नहीं निभाया जाता है, है ना, जिसमें कोई तरीके सिस्टमेटिक तरीके से नहीं बोला जाता है, उसको हम अनौपचारिक भाषा बोलते हैं। घर में परिवार में जैसे समझ में आता है वैसे बोल देते हैं। लेकिन जो औपचारिक भाषा होती है, जैसे स्कूली भाषा हो गई, टीचर की भाषा हो गई, कोई विशेष माध्यम में बोला जाने वाला कोई विशेष माध्यम हो गया, क्षेत्र के पढ़े लिखे समाज द्वारा स्वीकृत भाषा को हम क्या बोलते हैं, औपचारिक भाषा। अब स्कूल में तो टीचर या बच्चे कोई भी भाषा नहीं ना बोल देते हैं, वहाँ पे जो एक भाषाओं का माहौल है, जो माध्यम है, उसी भाषा में बातें करते हैं, ठीक है। तो ये औपचारिक भाषा हो जाती है। आगे क्या है, अब देखिए ये तो भाषा से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स थे। अब क्या है, बहुभाषिकता या क्या है, बहुसंस्कृति। एक भाषा और संस्कृति आपको दो टॉप टर्म करके पढ़ने हैं। तो क्या है, संस्कृति देख लेते हैं। संस्कृति अर्थात समधन कृति, अर्थात अच्छी तरह से सोच समझकर किया गया कार्य क्या कहलाता है, संस्कृति। The culture of society means the total way of life of the society, total way of life of the society called क्या, कल्चर, यानी किसी समाज की संस्कृति से अर्थ क्या है, उस समाज की संपूर्ण जीवन पद्धति से होता है। किसी समाज की अगर संस्कृति को आप अगर कंसीडर करेंगे, उसके रेफरेंस में बात करेंगे, उसकी स्टडी करेंगे, तो उस समाज की संपूर्ण जीवन पद्धति के, के बारे में आपको जानना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। यह किसने कहा था? यह कहा था एक फिलासफर, ये ए के सी ओटवे, ठीक है। चलिए, संस्कृति क्या होती है? संस्कृति को हम भी दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, मटेरियल, मटेरियल कल्चर, ठीक है, कल्चर को यानी भौतिक संस्कृति, और दूसरा क्या कर सकते हैं, नॉन मटेरियल कल्चर यानी कि अभौतिक संस्कृति। अब मटेरियल कल्चर में जैसे क्या होता है, जितने भी मानव के द्वारा बनाई हुई चीज़ें होती हैं, जैसे क्लॉथ्स हो गया, मशीन्स हो गया, टूल्स हो गया, ये क्या होती है, मटेरियल कल्चर। मैं इंसानों ने जिन मटेरियल का, जिन पदार्थों का, सामग्रियों का इस्तेमाल करके बनाया है, वो क्या हो गया, मटेरियल कल्चर हो गए। Non material included conceptual achievements, जिसमें वो जीवन की सैद्धांतिक अचीवमेंट्स हों, उसकी प्राप्तियाँ हों, जैसे लाइफ स्टाइल हो गया, ईटिंग मैनर हो गया, आर्ट्स हो गई, स्किल्स हो गई, कलाएँ, कौशलता, ये सब क्या है, ये जीवन के, जीवन की प्राप्तियाँ हैं ना, जीवन में सीखता है आदमी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है, संस्कृति की विशेषताएं देख लेते हैं क्या क्या है। संस्कृति मानव की विशेषता है, ठीक है। संस्कृति मानव समाज की युग युग की साधना है। संस्कृति जो होती है वो मानव समाज की युग युगों से चली आ रही चीज़ को हम संस्कृति बोलते हैं। ऐसा नहीं कि दो चार दस सालों के चीज़ें अपनाई गई हों उसको संस्कृति बोलते हैं। संस्कृति सामाजिक तत्वों का एक विशेष संगठन है, ठीक है। वो सामाजिक तत्व जैसे एक किसी समाज में लोकलिटी में बेस्ड हुए, जिस समाज के लोग जिस तरह से अपना जीवन यापन करते हैं, तो क्या होता है, उसका एक संगठनात्मक रूप होता है, वो उसे हम क्या विशेष संगठन उसका बनता है, उसे हम क्या कहते हैं, संस्कृति। भिन्न भिन्न समाज की भिन्न भिन्न संस्कृतियाँ होती हैं, अलग अलग समाज की अलग अलग संस्कृति की तरह से वो अपने जीवन को उपार्जन करते हैं या अपने जीवन को जीते हैं, way of the life style होता है, तो उसको हम भिन्न भिन्न संस्कृतियों को भिन्न भिन्न समाज के लोग अपनाते हैं। संस्कृति समाज की विशेष के लिए आदर्श होती है। संस्कृति जो होती है समाज विशेष के लिए एक आदर्श होती है। किसी भी समाज में कोई बच्चा पैदा होता है तो उस समाज की जो संस्कृति होती है ना, उसी के अनुसार वो चीज़ें ग्रहण करता चला जाता है, अर्जित करता चला जाता है। तो क्या होती है, यह क्या होती है, एक आदर्श के रूप में भी काम करती है संस्कृति किसी भी समाज के लिए। संस्कृति समाज के व्यक्तियों को एक सूत्र में बांधती है। संस्कृति भी क्या करती है, अब कोई भी सामाजिक बंदा जो होता है, जिस समाज में वो रहता है उसी समाज, जैसे अब आप हिंदूज को ले लें, मुस्लिम समाज को ले लें, तो क्या उनके अब छोटे बच्चे होते हैं तो भी वो क्या टॉवल, गमछा, वो क्या बोलते हैं उसको, लुंगी टाइप से वो ऐसा बांधते हैं, सर पे टोपी लगाते हैं। लेकिन हिंदू के बच्चे जो होते हैं ऐसा नहीं, मुस्लिम का अगर इस तरह से लेंगे तो अलग हो जाएंगे। तो क्या है, ये क्या होती है, समाज के व्यक्तियों का क्या होता है, एक सूत्र में वो बंधे होते हैं, ठीक है ना। छोटे बच्चे में उनको उस तरह से परिवेश उनका मिलता चला जाता है। चलिए आगे देखते हैं क्या है।
संस्कृति मनुष्य के व्यक्तित्व का निर्माण करती है। संस्कृति जो होती है वो मनुष्य के जैसा उसकी संस्कृति होगी उसके व्यक्तित्व का निर्माण भी ऐसा ही होता है, ठीक है ना। इसलिए लोग बोलते हैं कि पहले अपनी संस्कृति को सुधारिए, संस्कृति को बदलिए। यानी किसी के अगर किसी का व्यक्तित्व अच्छा नहीं है तो उसकी संस्कृति का असर उसमें झलकता है। बच्चे प्रारंभ से ही बहुभाषी होते हैं। देखिए ये पॉइंट बहुत अच्छा है कि जो बच्चे होते हैं ना वो प्रारंभ से बहुभाषी, मतलब कि वो कई भाषाओं को अर्जित करने की क्षमता उनके अंदर जन्मजात होती है, ठीक है। अभी जब आप साइकोलॉजी के चैप्टर अगर आप देखेंगे, अगर मैं पढ़ाऊँगा तो उसमें आपको मिलेगा कि बच्चे जो होते हैं ना कई भाषाओं को अर्जित करने की क्षमता उनके अंदर होती है, ठीक है। बस ये टीचर के ऊपर बेस्ड होता है, शिक्षक के ऊपर बेस्ड होता है, वो किस भाषा को कितना उसके अंदर निखार करके उसको उभार के ले आता है, ठीक है। चलिए आगे क्या है, विद्यालय बहुभाषिकता और राष्ट्रीय सद्भाव का प्रसार करता है। विद्यालय जो होता है, और ऐसा करना भी चाहिए, बहुभाषिकता यानी कि क्लास में ज़्यादा से ज़्यादा भाषाओं का इस्तेमाल करके पठन पाठन का कार्य किया जाए, और राष्ट्रीय सद्भाव, राष्ट्र के प्रति सद्भावना का भी प्रसार करता है कौन, विद्यालय, ठीक है। आगे क्या है, बहुभाषिकता बच्चे की अस्मिता का निर्माण करती है। बहुभाषिकता जो होती है ना वो बच्चे के व्यक्तित्व का विकास करती है। अगर आप एक ही भाषा को अगर आप केवल इस्तेमाल करेंगे शिक्षण या पठन पाठन में, तो बच्चा क्या होगा, कुंठित होगा। अगर वो उस भाषा में कंफर्टेबल नहीं है, वो अपने आप को आसान नहीं पा रहा है, तो क्या होगा, कुंठित होता चला जाएगा और वो शिक्षाओं से दूर होता चला जाएगा, वो चीज़ें उसको समझ नहीं आएंगी, तो क्या होगा, उसकी अस्मिता का निर्माण नहीं हो पाएगा। इसलिए जो बहुभाषिकता होती है ना, आप अलग अलग लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं, भाषा का इस्तेमाल करते हैं, तो क्या होगा कि बच्चे की उसकी उसके व्यक्तित्व का निर्माण होता चला जाएगा, उसको सहज होता चला जाएगा। बहुभाषिकता संज्ञानात्मक विकास में सहायक है। संज्ञानात्मक सेंस के समझने में, आप कोई भी एग्जाम्पल अगर लेकर के समझा रहे हैं बार बार, अगर उसकी लैंग्वेज वो जिस भाषा को जानता है, उसके परिवेश में जो चीज़ें होती हैं, और वो हो सकता है कि वो एग्जाम्पल जो चीज़ें आप बताना चाह रहे हैं वो जानता हो, लेकिन भाषा के कम प्रयोग से या भाषा के लिमिटेड यूज की वजह से, सीमित दायरे की वजह से वो बच्चा भाषा को के अभाव में वो समझ नहीं पा रहा बात को। लेकिन भाषाओं को अगर आपने एक्सपेंड किया, विस्तारित किया और कई भाषाओं का एग्जाम्पल लिया या उसकी भाषा में जाकर के आपने समझाना का प्रयास किया, तो वो तुरंत समझ जाता है कि वो अच्छा ये बात कह रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ होती है जो है कि बहुभाषिकता जो होती है वो संज्ञानात्मक विकास में सहायक होती है, बच्चे के विकास में, संज्ञान में, उसकी ज्ञान बढ़ोतरी में बहुत हेल्पफुल होती है, ठीक है। तो इसलिए बताया गया कि बच्चे की भाषा जो उसकी लोकेलिटी, जो उसकी मातृभाषा है, बल्कि इस पर जोर दिया गया कि बच्चे की मातृभाषा में शिक्षा दी जानी चाहिए। मातृभाषा मतलब उसके बोलचाल की जो भाषा है, उसके माता पिता जो बोलते हैं, उसके परिवार में, परिवेश में, उसके पास पड़ोस में, परिवार में जो भाषा बोली जाती है, उसमें शिक्षा देनी चाहिए, ठीक है। लोकगीतों को भाषा की कक्षा में स्थान दिया जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि इससे बच्चों, बच्चे संस्कृति की विशेषताओं से परिचित होते हैं। लोकगीतों को क्या है, लोकगीत किसी एक पर्टिकुलर एरिया का, क्षेत्र का, के जो भाषाओं के वहाँ की जो संस्कृतियाँ होती हैं उसको कलात्मक ढंग से प्रस्तुत करना ये लोकगीतों में आ जाता है, ठीक है। अब क्या आ गया, इसको छोटे कक्षों कक्षाओं में अगर आप स्थान देंगे तो इससे क्या होगा कि उस संस्कृति विशेष से बच्चे परिचित होंगे, उनको उस कल्चर में, उस आर्ट में, उस संस्कृति में उनको इंटरेस्ट आएगा, उसको समझने में उनको अच्छा लगेगा, ठीक है।
तो इससे क्या होगा कि संस्कृति की विशेषताएं विशेषताएं उनके अंदर भी जागृत होंगी, उस संस्कृति के प्रति उनका इंटरेस्ट जगेगा, वो जुड़ेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है, भिन्न भिन्न पृष्ठभूमि से आए बच्चे बच्चों की भाषा को कक्षा में स्वीकार करना चाहिए। देखिए ये क्वेश्चन अभी ctet में आया था साथियों दो हज़ार अठारह या उन्नीस में कि आपकी क्लास में अगर एक बच्चा किसी और भाषा का अगर पढ़ने के लिए आता है तो आप किस भाषा का प्रयोग या उसका आप कैसे इस्तेमाल करेंगे। आप वो ऑप्शन दे दिया था, तो क्या आप उसको एज ए सोर्स सोर्स संसाधन के रूप में इस्तेमाल करेंगे या अपनी भाषा में शिक्षा देंगे या जिस परिवेश में स्कूली शिक्षा की भाषा, स्कूली भाषा की शिक्षा में देंगे, भाषा में शिक्षा देंगे। तो ऐसा करके तो क्लास में अगर भिन्न भिन्न पृष्ठभूमि के और भिन्न भिन्न भाषा के बच्चे आ रहे हैं तो यह हमारे लिए टीचर के लिए एक संसाधन है। संसाधन मतलब जानते हैं क्या होता है? रिसोर्स। संसाधन मतलब जिन चीज़ों का इस्तेमाल करके हम कोई चीज़ का निर्माण करते हैं उसको संसाधन बोलते हैं, रिसोर्सेज, है ना। जैसे चाय बनाने के लिए चीनी, दूध, चाय पत्ती, ये सब क्या है? ये सब संसाधन है, रिसोर्सेज है। आप बना क्या रहे हैं? चाय। ऐसे जो पृष्ठ भिन्न भिन्न पृष्ठभूमि से बच्चे आए हैं अलग अलग भाषाओं क्षेत्र से, उनकी भाषाओं को अगर आप संसाधन के रूप में उन्हीं भाषाओं का इस्तेमाल करके अगर वो आप उनको पठन पाठन का कार्य करते हैं, उनको समझाते हैं, सिखाते हैं, तो क्या होगा कि ये बहुत ही ईजी हो जाएगा उनको शिक्षा को ग्रहण करने में, बातों को या भाषा को समझने में, ठीक है। भाषिक पृष्ठभूमि पर किसी को पीछे नहीं छोड़ा जाए। अगर कोई बच्चा ऐसी पृष्ठभूमि से आता है जिसकी भाषा बहुत ही पिछड़ी हुई है या फिर वो उस भाषा को बहुत कम लोग जानते हैं, तो उस यह मान करके या समझ करके या इस बेस पर उसको नहीं पीछे छोड़ देना चाहिए कि इसको कुछ इस भाषा से परिचित नहीं है, इसको बहुत आ, मतलब बिल्कुल कोई भाषा आती ही नहीं है या तो अपनी लोकल लैंग्वेज में जानता ही है, ऐसा नहीं। भाषा के बेस पर किसी बच्चे को पीछे नहीं छोड़ा छोड़ा जाना चाहिए। उस भाषा को बल्कि सम्मान देते हुए क्लास में उसका उसको इस्तेमाल करते हुए, उसको स्थान देते हुए आप अपनी भाषा जो स्टैंडर्ड लैंग्वेज है, जो मानक भाषा है, उसका भी धीरे धीरे प्रयोग करते हुए जो है आपको बच्चे की भाषा का हेल्प लेकर के आपको प्रयोग करना है। बच्चे की भाषा को कभी पीछे नहीं छोड़ना है, ठीक है। चलिए आगे क्या है, भाषा शिक्षा का उद्देश्य। अब देखिए भाषा शिक्षा का उद्देश्य क्या है, हमको ये भी समझना है, ठीक है। चलिए देखिए क्या है, पहले प्राथमिक स्तर पर देख लेते हैं कि क्या क्या उद्देश्य है। ज्ञानात्मक उद्देश्य, कौशलात्मक उद्देश्य, अभिवृत्त्यात्मक उद्देश्य। तीन उद्देश्य है प्राथमिक स्तर पे कि भाषा शिक्षा का उद्देश्य यह है कि भैया बच्चे को ज्ञान ज़्यादा से ज़्यादा उसके अंदर ज्ञान की प्राप्ति हो सके, ज्ञान की बढ़ोतरी हो सके, जो चीज़ें बताई जा रही हैं। कौशलात्मक उद्देश्य, कौशल में चारों चीज़ें आ गई, क्या? लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग, ठीक है ना। सुनना, बोलना और रीडिंग पढ़ना, पठन या वाचन, और क्या है, राइटिंग लिखना, ठीक है। तो ये चारों कौशलों का विकास भाषा के शिक्षा का उद्देश्य है, ठीक है। ये इन कौशलों का विकास होना चाहिए भाषा के बेस पे, जो भाषा आप इस्तेमाल कर पढ़ा रहे हैं। अगर ये कौशल ही नहीं डेवलप हो रहे, बच्चे में जागृत नहीं हो रहे, बढ़ नहीं रहे, उनका विकास नहीं हो रहा है, तो भाषा शिक्षा का कोई मतलब नहीं है। आप किसी और लैंग्वेज में पूरा चेपते चले जा रहे हैं, बच, बच्चे को कुछ समझ ही नहीं, हवाई फायरिंग होता चला जा रहा है, उसके सर के ऊपर से निकलता जा रहा है, कोई मतलब नहीं उस भाषा की शिक्षा का, ठीक है। तो भाषा शिक्षा का उद्देश्य कौशलात्मक उद्देश्य होना चाहिए कि उसके बच्चे के अंदर कौशल का विकास हो, ठीक है, इन कौशलों का, चारों कौशलों। अभिवृत्त्यात्मक उद्देश्य, इसमें यह भी आ जाता है कि बच्चा अपनी अभिवृत्ति भी दे सके उस भाषा में जिस भाषा का इस्तेमाल किया जा रहा है या जिस भाषा में शिक्षा दी जा रही है। तो प्राथमिक स्तर पर ये तीन होते हैं मेन, ठीक है। क्या हो सकता है, उसका ज्ञान की बढ़ोतरी हो सके, कौशल का विकास हो सके और अभिवृत्ति दे सके, ठीक है। उच्च प्राथमिक स्तर पर क्या होता है, एक प्लस हो जाता है क्या, ज्ञानात्मक उद्देश्य तो समझ ही गए, कौशलात्मक उद्देश्य भी समझ गए, अभिवृत्त्यात्मक उद्देश्य भी समझ गए। एक सृजनात्मक उद्देश्य कि वो सृजन कर सके, कुछ नई नई चीज़ें सोच सके, समझ सके, बता सके, नई चीज़ें ला सके, दिखा सके, है ना। कक्षा में उस या उस भाषा का, जिस भाषा में उसको पठन पाठन में किया जा रहा है, जिस वातावरण में जिस भाषा का वो इस्तेमाल उसको स्कूल में मिल रहा है, ठीक है ना, उस भाषा के जरिए वो अपना सृजनात्मक पहलू, सृजनात्मक उद्देश्य भी पूरा कर सके, उसमें उसको कोई चीज़ें क्रिएटिविटी उसकी जागृत हो, बढ़ सके उस भाषा में, ठीक है। तो यह भी उच्च प्राथमिक स्तर पर इसका उद्देश्य होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्या है, अब देखिए साथियों कुछ चीज़ें इससे देख लेते हैं भाषा से जुड़ी हुई। राजभाषा किसे कहते हैं, सरकारी कामकाज के लिए प्रयुक्त भाषा जिसे ऑफिशियल लैंग्वेज भी कहते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, राजभाषा कहते हैं, ठीक है ना। इंडिया में कोई राष्ट्रभाषा नहीं है। राष्ट्रभाषा क्या होती है अभी आगे देख लेंगे। और भाषा क्या है, भाषा कहाँ से लिया गया है, अध्याय सत्रह में, संविधान के अध्याय, संविधान के अध्याय सत्रह में भाषा लिया गया है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कभी कभी। अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस, अध्याय सत्रह अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस। और कब स्वीकार किया गया था हिंदी को राजभाषा, कब, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। आगे देख लेते हैं क्या इसमें कुछ है। हाँ, और देखिए राष्ट्रभाषा क्या होती है, राष्ट्रभाषा उसे बोलते हैं कि जो समूचे राष्ट्र को भावनात्मक या भावात्मक एकता के सूत्र में बांध सकती है, इसे हम, उसे हम राष्ट्रभाषा कहते हैं, ठीक है, या राष्ट्रभाषा के नाम से जाना जाता है। और इसे हम दो नाम से जान सकते हैं, नेशनल लैंग्वेज और क्या होती है, लिंगुआ फ्रैंका, अर्थात language used between the people whose main language are different. ऐसी लैंग्वेज जो यूज की जा रही हो लेकिन उनकी अपनी लैंग्वेज जो होती है मेन लैंग्वेज वो क्या होती है, अलग होती है, लेकिन राष्ट्र की भाषा एक है, इसलिए वो उसको इस्तेमाल करते हैं। तो एक राष्ट्र में एक ही भाषा, उनकी अपनी अलग भाषा हो सकती है लेकिन राष्ट्र की भाषा एक ही हो। मातृभाषा आप समझ ही गए, मैंने बताया कि जो आज आम तौर पर बोलचाल की भाषा में इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, यानी किसी विशेष क्षेत्र की भाषा। इससे आप जुड़ी साथियों कुछ पॉइंट्स चाहें तो लिख सकते हैं मातृभाषा से। देखिए किसी विशेष क्षेत्र की भाषा जिसे उस क्षेत्र का पढ़ा लिखा समाज अपनाता है उसे हम मातृभाषा कहते हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या बनेगा इसमें, घर की बोली को माता पिता की बोली तथा समाज द्वारा स्वीकृत भाषा को मातृभाषा कहते हैं। दो पॉइंट हो गई। और क्या है, मातृभाषा बच्चे के ज्ञान विकास में सहायक होती है, तीसरा पॉइंट हो गया। चौथा क्या है, मातृभाषा विचार विनिमय और शिक्षा ग्रहण करने का सर्वश्रेष्ठ माध्यम है। इससे क्वेश्चंस बनता है साथियों ctet में स्टेटमेंट वाले बता देगा क्वेश्चंस की मातृभाषा या शिक्षा ग्रहण करने का सर्वश्रेष्ठ माध्यम कौन सा है, तो मानक भाषा दे देगा, मातृभाषा दे देगा, राजभाषा दे देगा, राष्ट्र राष्ट्रभाषा दे देगा, तो कंफ्यूज जाएंगे। तो आंसर क्या हो जाएगा, मातृभाषा।
मातृभाषा एक्चुअली हम लोग नेशनल लैंग्वेज समझ लेते हैं, नहीं, मातृभाषा मतलब माँ की भाषा। आमतौर पर सीधे सीधे मोटी मोटा समझ लीजिए कि माँ की भाषा जो होती है एक बच्चे के लिए, जो माँ की भाषा होती है उसी को मातृभाषा बोलते हैं, ठीक है। मातृभाषा में ही बच्चे का मस्तिष्क सबसे पहले क्रियाशील होता है, सबसे एक्टिव अगर बच्चे का मस्तिष्क किसी लैंग्वेज में होता है तो मातृभाषा में, उसकी माँ की लैंग्वेज में, उसकी अपनी लैंग्वेज में, कि उसकी माँ, उसके परिवार परिवार में, उसके पास पड़ोस में लोग कौन सी भाषा का इस्तेमाल करके, किस भाषा का इस्तेमाल करके बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बच्चे का मस्तिष्क उसी भाषा में ग्रैब करता है, एक्टिव करता है। आप इस्तेमाल करके देख लीजिए, बोल करके आप भोजपुरी लैंग्वेज कभी कुछ बच्चे के सामने बोलिए और खड़ी भाषा का इस्तेमाल करते चले जाइए, वो शांत होकर सुनते रहेंगे, क्या बोल रहे हैं गुरु जी, बड़ा बड़ा जोर लगाते हैं समझने के लिए। लेकिन उनको कोई देहाती या कोई भोजपुरी लैंग्वेज या उनकी अपनी लैंग्वेज में बोल करके देखिए, वो तुरंत मुस्कुरा भी पड़ेंगे और चीज़ें उनको तुरंत समझ में भी आती हैं। मुस्कुराना मतलब चीज़ें उनको समझ में आ गई हैं, ग्रैब हो गया है, तब वो मुस्कुरा दिए। और क्या है, प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का माध्यम मातृभाषा होना चाहिए, यह भी जरूरी है, ठीक है। और क्या अगला पॉइंट, भाषा शिक्षा शिक्षण में अनिवार्य है, समग्रतावादी दृष्टिकोण अपनाने चाहिए, ठीक है, ये समग्रतावादी दृष्टिकोण बोलता है। आगे क्या है कि साथियों हिंदी, अब इतने पॉइंट्स रहे मातृभाषा से, हिंदी भाषी राज्य कितने हैं टोटल, वो साथियों ग्यारह हैं, मैं आपको बोल दे रहा हूँ, अगर आप नोट करना चाहते हो लिख लें। हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश दो, मध्य प्रदेश तीन, उत्तराखंड चार, झारखंड पाँच, हरियाणा छः, बिहार सात, राजस्थान आठ, छत्तीसगढ़ नौ, दिल्ली दस, और क्या है अंडमान एंड निकोबार, वहाँ पर भी भाषा साथियों एक यूनियन टेरिटरी दिल्ली के साथ दो हो जाएगा टेरिटरीज, यहाँ ग्यारह, यहाँ पर ये हिंदी भाषी राज्य माने जाते हैं, ठीक है साथियों। तो ये भाषा से जुड़े कुछ पॉइंट्स रहे आपके सामने, ठीक है। तो अगर जो कि आपको ctet में आने वाले जो इकतीस दिसंबर को एग्जाम होने वाला है उसमें आपको काफ़ी हेल्प करेगा। और भी साथियों मुझे जैसे जैसे टाइम, एक्चुअली मुझे टाइम बहुत कम मिल पा रहा है, क्योंकि अपनी भी कुछ जिम्मेदारियाँ, कुछ अपनी भी चीज़ों को देखना है, इसलिए नहीं तो मैं आपको रेगुलर क्लास देता था, फिर भी I will try that my best which I have provide more content for your exams, for the specially for the T C TET, okay. आपको साइकोलॉजिकल, साइकोलॉजी में भी मैं कुछ lecture, दो चार दस lecture जो इंपॉर्टेंट मेरे नोट्स जैसे मैंने पढ़ा था, जो कि मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट में स्टेट और ctet क्लियर हुआ था, तो वो नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। अगर देखता हूँ अगर टाइम निकल जाता है तो मैं एक सिस्टमेटिक क्लास भी आपको देना शुरू कर दूंगा, ठीक है, जल्द ही। चलिए साथियों, तो बस आज के लिए इतना ही, ओके, thank you.